असलाम वालेकुम तमाम सब्सक्राइबर मेरे दोस्त मैं आज आपको इत बात दाना चाहता हूँ कि कि अगर आपको मेरी बात अच्छी लगे तो इसको शेयर भी करना है और लाइक भी करना है और स्पोर्ट भी करनी है तो अविवर मैं शुरू करता हूँ अब बात भी इतनी कंबीर है कि मैं क्या बता हूँ आपको कहां से शुरू करूँ क्यों कि बात है मेरे साथजा के जिन के पास हम पढ़े हैं जिन्हों ने हमें इसलाम करना सिखाया है कि इसलाम कैसे करते हैं उटना बैठना खाना बीना जैसा के आप आप आपको पैदा करते हैं और थोड़ी सी जबान लगती है और वो आपको स्कूल ताखिल करवा देते हैं और उस साथजा वो हैं कि जो आपको अलिव पैसे लेकर और कहते हैं कबर तक वो तालीम देते हैं अब बात आगिया उनके उपर तो सब्सक्राइबर आज गम से नडालों हकीकत बाद है कि मेरे कुछ अपने हैं मेरे साथजा हैं जिन्होंने मुझ से आज बात शेयर की कहते हैं जिसमान हम बहुत परेशान हैं हमारे साथ ये मसाइल हैं कि हमारे साथ जो वादे किये गए थे कि आपको पैंशन मिलेगी अब देखो कि वो हमें जेलों में उठा के भैंग रहे हैं कोई सुनने वाला नहीं है तो मैं कहना चाहूंगा खुदारा रह्म करें साथ साथ के उपर रह्म करें इन्होंने आपके बच्चे इन्होंने आपके बच्चों को पाला है पाला भी है तालीम भी दी है और चुटे से लिफ से लेकर इन को अफसर बनाया है तो इनको उनका हक मिलना जाहिए हकीकत बात यहाई कि मैं अकसर वीडियो में हस्ता रहता हूं अपनी वीडियो में जब बात मेरे छाधे आई हुआ है दो हकीकत बात है आज हंसी देख रहे है हंसी बे नहीं है मुस्करहार्ट पे नहियरे चेहरे के उपर तो मैं यही कहना चाहूंगा प्लीज हमारे साल्जा के उपर रह्म करें उनको उनका हक दें और आप यह तो देखें कि उनका कसूर क्या है ना तो वो सियासत करते हैं और नहीं सियासत में जाते हैं कि उनको कुसूर यह है कि वो हमारे बच्चों को हमें आला शज़्स एक उनको पनातें और जास है कि उनको कुसूर यह जा है कि वो हमें ईलम देते हैं नहीं तो सची बात यह है कि आज मेरे असाज़ा मेरे आगे रोने पड़े है रोने लगा है कहते है रिस्वान ऐसे बात है कि पचास जार सेलरी है गुजर बड़ी मुश्किल से उता था अब जब कि इतने दिन हो गये हैं वो इतने परेशान हैं कि वो जिन्दी की तरही तंग है खुदारा ऐसे हालाद ना पैदा करें कि हमें पच्टाना पड़ें कि जो साज़ा होता है न वो असासा होता है पाकिस्तान का जहां रहता है उस जगा का जिसको बहुत आलीम देता है उसका तो मैं फिर भी रिक्वेस्ट करना जाओंगा कि मेरे इस पैगाम को लाइक करो शेयर करो अगर मेरी बात अच्छी लगए तो साज़ा के हक में दौा करो कि अल्ला पाग उनके मुश्किलाथ खत्म करें और कर ही क्या सकते हैं दौा के इलावा और किस के आगे किस से मदद मांगें तो यही कहूंगा जो हमारे कुला साज़ा है वो हमारे साज़ा है तो हमारे साज़ा को प्लीज उनका हक दिया जाए पाकिस्तान जिन्दाबाद पाकार्मी पाइंदाबाद